साड़ी की फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ी दिया दिल कभी कैच किया रे तो हाई गाइज नमस्ते आप सब खुब की आप सब अच्छे होंगे तो गाइज मैं हूँ आपके अपनी दोस्त मीनु राथा और आप देखकर समझी गए होंगे का नक्षिश इना जी का मैंने लुक रीक्रेट करने की कोसिस की है ज्वाजी है मैंने मंगाई है मीसो से और रिंगी मैंने मीसो से परच लुक अच्छा लगे तो प्रीज कमेंड जरूर कर दिए सब्सक्राइब करने वाली हूं साथी साथ कुछ है करने कि नहीं हो डिपिश्टिक अगर आपके पास में तो उसे कैसे बनाए आइस लुक कैसे रिक्रेट करें तो वीडियो में बने रहेगा एंड तक चैनल पर नि जो भी स्कीन में थोड़ी बहुत डर्ट रह जाती है वह इस तरह से अगर आप कॉटन वाल से लगाते हैं टॉनर तो वह से निकल जाती है फिर मैंने बैसलीन लगाई थी लिप्स पे इसके बाद पॉंड्स का सुपालाइट जैल मॉस्चुराजर लगाया है आपको जो भी द्रुप क्रीम अच्छी से हाईडरेटर रहें इसके बाद मैंने यह रिप्स पोड़ी करें प्राइमर और इसको लेकर मैंने फिंगर टिप्स की आप से जहां मेरे ऐपन पोर्स में थे यह अपको ब्लैन करना इसको बहुत जादा मदब आपको ब्लैन नहीं करना जो मेरी पर रहा गया तो मैंने अईलीट पर लगा लिया और इसके बाद मैं यहां पर एनवाइवी का एक बन से टू से डार कंसीलर है जो मेरी स्कें से उसे मैं एजे कलर करेक्टर जहां जा मुझे अई माल पिङ्मेंटेसन है और अनडर आऐ के निजए मैंने इसको लगाकर और एक कसीलर और यहां पर ब्लेंड करने के बाद यहां पर मैने मैंने मैबलीन का अब दोनों को से मिक्स कर contrac तो आप थोड़ा अशा प्रोडक्ट इस तरह से बहुत ज्यादा हो जाता अगर आप उसे फिंगर की हल्प से अच्छे से कर लेते हैं मैस तो इसके बाद मैंने एक फाउनेशन ब्रेस्ट की हब से उसे पहले ओल ओवर फेश पर नेक पर अपलाई किया और इसे मैंने फिर ब् माई और बेन करने के यह इंसाइट Bacon की तरफ जाता है मैने यह जहां मुझे हाईलाइट करना था reuns एक ने पहला मैने इसको लगा लिए मैंने वाले कंसीलर ब्रेस्ट पर मैंने थोड़ आशा मिस्ट इस प्रेय किया और इसको भी ब्लेंड कर tiet करे अन्च्छ श्टक आफ च लिपिष्टिक लगा लिए और इक ब्रॉंजर ब्रेस की हाप से इसको अप्लाई किया फिंगर टिप से ही ब्लैंड कर लिए थोड़ा फोर हेड पी लगा लिया है और मतलब ही है कि अगर आपके पास कॉंटोर नहीं है तो आप न्यूड कलर की जो लिपिष्टिक होती है उसे नीचे भी और इतने देर में अपने आइब्रोस को फिल कर लेते एक डाक ब्राउन कलर का आई सेड लिया है और इसे मैंने स्पूली ब्रेस की हैब से पहले कॉम किया था फ्रेंगलर ब्रेस की हैब से प्रॉड़क्ट लेकर अप्लाई कर लिया था जो आपी नैच्रल इसको भी डिफाइन करते हुए और अच्छे से ब्लेंड कर लिया है इसके बाद जो बीकिंग की थी उसे एक बड़ी फ्लपी ब्रहस की हर्प से मैंने इस तरह डश्ट आउट कर दिया है करने के बाद हिहां पर मैं आव एक कॉम्पैक्ट ले रही हूं यह मैं लैक मेका कॉ जाए लिए और जहां जाए थो और फोर हैट पर इसके बाद मैंने शुष ब्रॉटी की थी इन वन पैलेट लिया इसमें से पहले ब्रॉंजर अप्लाई किया है चीक पे और थोड़ा शाफ फोर हैट पे और इसके बाद इसी मैसे जो मैंने ब्लश था उसको छोटे वाले ब ब्लेंट किया था उसे एक बड़ घुमा दीजे तो वह लाइट हो जाता है इसके बाद मैंने ही हाँ एक पीछ कैंड ऑफ सेड लिया है पहले इसे मतलब की अपने क्रीज एरिया पे लगा लिया था फिर एक फोर राइट रड सेड लिया है मतलब मैंने फिर लिया था ब्लस इनर कॉर्णर से लेते हुए उसमें इसको समझ कर दिया लाइन मैं फिर बीच का जो गैप था उसे फिल कर दिया फिर मैंने काजल लेकर लोर वाटर लाइन पर लगाया फिर वही से जो मदब डाग ब्राउन और लाइट ब्राउन को मिला कर मैंने इनर कॉर्णर के नीचे से सम यह मैं अच्छे से लगा लिया क्योंकि वहाँ पर ही उनका फोकस बहुत जादा था और इस वाद फिंगर की हाई और अप्रोज को इस तरह डिफाइन कर दिया हाई लेटर से और इसके बाद में यहाँ पर सैड़ मैंकप फिकसर लेकर अच्छे से स्प्रे कर दिया थोड़ी संदूर से और इसको एर ड्राइ होने दीजिए इसके बाद मैंने रैड कलर की बड़ी सी बिंदी लगा लिया है बिंदी लगाने के बाद मैंने ज्यादा तर मुझे बिल्कुल कमफर्ट नहीं लगते हैं तो मैं लगाती नहीं हूं लैसे बट फिर भी मैंने आज उन्होंने लगाए हुए था तो मैंने लगाने की कोशिश की और अच्छे से मैंने पहले इस पे लगा लिया तक बिलू सके बाद इनको अप्लाई कर लिया था फिर मैंने आपे यह पहले लिक्यूट संदूर लगाया अच्छे से मिड़ पार्टिशन करके पीछे तक उन्होंने बिन्न से सघ्ण कर दिया और इसके बाद शायज को इस तरह से इकड़े में कम है डिया निया के बादक है आपको जह से इसको एक बार ऐसी निकाल के दूसरी वार थोड़े छोड़ के उसको रैप कर देनिया था यूप इन से सेक्योर कर दिया अब घजरा पहले मैंने एक घजरा लगाया और उसके बाद मैंने बड़ा ज़रा नीचे की साइड से लगाया तो उनकी तरह हेर इस्टेल बनके भी रै वीडियो के लिए चैनल पर बने रहिएगा और वीडियो ची लगी हो तो लाइक जरूर करने नाइक्स टाइसी वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए सी यू बावाए